हे मनुष्य, आदिश्री पूर्ण ब्रह्म परमेश्वर का दर्पण में वह चेहरा है जो वास्तविक है, जो सत्य है, जो एक है, जिसके समान दूसरा कोई नहीं है, जिसमें सब जगत लय हो जाएगा। वह आदिश्री जिसमें कभी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं है, वह जैसा था वैसा ही है और वैसा ही रहेगा। अर्थात Adishri Arun अपरिवर्तनीय सत्य है जो निरंतर है। सत्य उसका नाम है। वह सृष्टि का रचयिता पुरुष है। वह भय से रहित है, उसे किसी से वैर नहीं। वह कालातीत है, अर्थात भूत, भविष्य और वर्तमान से परे है, इसीलिए नित्य है। वह अयोनि है, अर्थात जन्म मरण के चक्र से मुक्त है। उसकी प्राप्ति सतगुरु की कृपा से ही संभव है। वह प्रभु ही एकमात्र सत्य स्वरूप है। जब कुछ नहीं था तो भी उसकी सत्ता थी। चारों युगों, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग से भी पूर्व वह सत्य स्वरूप परमात्मा विद्यमान था। वह आज भी है और भविष्य में भी उसी की सत्ता स्थिर रहेगी। वह Adishri Arun पूर्ण ब्रह्म का प्रतिबिंब है, या यूं कहिए कि पूर्ण ब्रह्म सदृश है। धर्मशास्त्र में इनको सुपर सोल कहा गया है। ये प्रकाश समुद्र है जिसमें से संपूर्ण ब्रह्मांड उत्पन्न हुआ। इसी प्रकाश समुद्र की बूंद को आत्मा कहते हैं। भौतिक क्षेत्र में सभी जीवन का अस्तित्व प्रकृति और आत्मा से हुई है। प्रकृति बेसुध है और आत्मा को शरीर के रूप में लाने के लिए कोई चाहिए जिसने जड़ और चेतन प्रकृति को मिलाकर जीवित प्राणियों को उत्पन्न किया, उसी का नाम Adishri Arun है। जड़ और चेतन प्रकृति को मिलाने से जीवित प्राणियों की उत्पत्ति हुई है। इसीलिए गीता और धर्मशास्त्र ने Adishri Arun को संपूर्ण सृष्टि का मूल कारण कहा है।
आदिश्री शब्द का अर्थ होता है ऊंचा, गरिमा या कोई विशिष्ट। आदिश्री शब्द का यह भी अर्थ होता है जो सबसे पहले जन्म लिया हो या जो सबसे पहले प्रकट हुआ हो। दूसरी ओर अरुण शब्द का अर्थ होता है प्रकाश, इसीलिए आदिश्री प्लस अरुण यानी कि कॉम्बिनेशन ऑफ Adishri Arun का अर्थ होता है प्रकाश से भरा ऊंचा गणमान्य या विशिष्ट व्यक्ति। आदिश्री ही वह पहिलोठा अर्थात फर्स्ट बॉर्न है अथवा आदि पुरुष है जिसने प्रकाश रूप में आकार धारण किया और फिर बाद में अरुण नाम से शरीर धारण किया, जिसने अपने पहिलोठा अर्थात फर्स्ट बॉर्न होने के अस्तित्व से संपूर्ण ब्रह्मांड को रचा। यह बात तो तय हो गई कि पूर्ण ब्रह्म दो ऊर्जाओं की उत्पत्ति का मूल कारण है और आदिश्री पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का प्रतिबिंब है। लेकिन धरती पर आदिश्री का आने का उद्देश्य लोगों को मुक्ति देना है। लोग उनको अनेक नामों से पुकारते हैं, वास्तव में इनका कोई नाम नहीं है, इसीलिए इनको नेमलेस कहा गया है। इनका वजूद अनंत काल के लिए है। स्वर्ग, आकाश और पृथ्वी टल जाएंगे, परंतु इनका वजूद कभी भी समाप्त नहीं होगा। ये सूक्ष्म से भी अति सूक्ष्म परमाणुओं के अंदर समाये हुए हैं। ये आपके अंदर भी हैं और सभी जीवों के अंदर समाये हुए हैं। ऋषि, मुनि, योगी तथा दार्शनिक वे भी इनको नहीं जान सकते। इनका आध्यात्मिक स्वरूप व महिमा लोगों के समझ के बाहर है। ये सबके नियंता हैं। मोक्ष, सच्चाई, अनंत जीवन और ज्ञान केवल इन्हीं में है। जीवन तथा चेतना का प्राचीन राज्य केवल इन्हीं में है। इनसे अलग रहकर आपका कोई भी अस्तित्व नहीं है। इनसे अलग जीवन नहीं है। यदि आप इनसे अलग हो जाएं तो पेड़ से अलग किए गए डाल की तरह सूख जाएंगे और लोग आपको आग में जला देंगे। इनके बिना आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। ये दाखलता है और आप सब डाल हैं। जो इनमें बना रहेगा वह बहुत फल लाएगा, जो इनसे अलग हो जाएगा वह टूटे डाल की तरह सूख जाएगा और भीलनी उसे आग में जला देगी।